हेलो फ्रेंड्स, तुडे, वे हो प्रेक्टिकल ओफ करेक्टरिस्टिक ओप गाइगर मोलर ट्यूब गाइगर मोलर ट्यूब नी लाखसाणिक तानो ग्राफ दोर वो तो गाइगर मोलर ट्यूब एटले सून तमय जानाँ छो इट एवन टैप अफ गास-फिलेट त्यूब गास इस फिलेट लोर प्रेशर नव यो यो गास प्रेशर त्यूब इट इस देग्टक्ट रेक्टियो अक्टिव पारिक्टिकल्स लाफा बीटा और गामा these are suppose strontium source, okay, radioactive particles are emitted from it and incident on this gas field inside the tube, what will happen, ionization process takes place, okay, there produce positive charge and negative charge, negative charge come into the circuit, okay, and it will be, comes here, produce current, you can see here at parallel there is a counter, so due to current flowing through this counter, you can see, you can measure the count corresponding to alpha particle, so in this way, you can detect the presence of alpha, beta or gamma particle, you can compare the intensity of alpha, beta or gamma particle or radioactive sources, we are using GM tube, okay, alpha, beta, gamma, component, proportionate, so this is a counter, so this is a counter, and this is a counter, alpha, beta, आपड़े माफवाना चे, अने, अहिया आगाड, alpha, beta काणा आवेला चे, ionization थायलू चे, electron छूटा पड़ेला चे, पने, अहिया शर्कीट माँ आवे, एटला माट आपड़े शू करिये चे, EHT, extra high tension voltage लागा दला चे, इप, you do not have applied any extra high tension voltage और V voltage, then you can say, circuit does not complete, अहिया चे, काणों छूटा पड़े राचे, सर्कीट माँ आवे शे नहीं, अने, अहिया आगाड, counter माँ आपड़े, alpha, beta के, gamma, काणों ना count आपड़े गणी सक्छू नहीं, इतना माटे, EHT count मुकवामा आवे शे, sorry, EHT voltage मुकवामा आवे शे, तो हवे EHT voltage मुकवामा आवे शे, अपड़े जूएं, अपड़े सू के सू, EHT voltage versus count नो अपड़े ग्राफ ले शे, और ये ग्राफ चे, आग count versus EHT voltage, count versus EHT voltage, तो count पेला वज से, पची लगभग stable रहे से, अने 25 तरीकडाउं रिजेन आवे से, तो आ लगभग जे stable, रिजेन जे वोल्टेद ना जे रिजेन नी अंदर, आ stable count मले, ए रिजेन ने, प्लेटू रिजेन तरीके उड़ाखामा आवे चे, अतो तो stable region तरीके उड़ाखामा आवे चे, अने ए वोल्टेज ने स्टेबल वोल्टेज तरीक्यावड खामा आवे चे अस्टेबल रिजेन नी अंदर GM ट्यूब ने ओपरेट करवी 38 सुगमता भरेली चे अने सेफेस्ट चे एकला माटे आ GM काउंटर ना केरिश्टरिस्टिक नो आपने अभ्यास करी सकिया चे वोल् łatने सेåब़ कारिक्यावड ट्यूटेज ना प्रावड रिजेस्ट्ड उप्यावड गै यहां आगरतमें जो यह शको कोुग्याव जोओ लोडेज जोमु ने अध्या झावड जाव थावकल यहां जाओ माटेशमुली ता है is call Geiger molar tube, this one is called radioactive source, radioactive source ईक 5 Punга Gothic उपर छाजली जीली मां इता तो hå चलेव नि अंदर मुखेल säger ईडिसम से गोड हतों स tadi की ांदर दिखाया लुचिए व्यके अधिश यઅत्त ही टो ज से श्ञें की minimize श्यों था से एल आता हो थे तो這 a an अधियों नी अंदर सुन छे आधियों नी अंदर वायू भरे लुट चे वायूनु शु था से आयनी कर्ण था से तो सु था से इलेक्राण छूटा पड़ चे तो करण कुत्म था से अने आ सर्किंट मा तुम्ध यह वायर द्वारा आइसे आवेचे आपड़ों यह किbyल वोल्टेज आपने लगाड़शू तो जाए काउंट नोदी सक्षू, भाके आपने आलफा बीटा काणों जे आयोनाजेशन करेशे, यहेंड़ काउंट आपने नोदी सक्षू, ने, तो एस्ट वोल्टेज इस जीसफूल फोर काउंटिंग आलफा बीटा पार्टिकल्स, यहेंड़ रडियेशन चे यहेंड़ काउंटर नी मरत्ती आपने काउंट करी सक्याँचे, तो काउंटर माँ शू होई, तो आनी मरत्ती आपने एस्ट वोल्टेज चे, बरबर यहनी 50, Hurts, एक हेजार 50 आपड़ा वधार्टा आजाशू और कोर्स्पंडिंग शू करता जाशू आएक काउंट माप आजाशू, और यह उपर ते आबन्ये नों पुर्ण एक काउंट छे बरबार एक काउंट न दर एक क्या रे मले आपने एक काउंट न दर तो एस्टी वोल्टेल लगाड़ा लावे तो नहीं तो इलेक्ट्रोंट एन और के के थोड़ तरब जसेद नहीं ट्यूब मात परेड़ा रहा है यहां एकलाम आपने एस्टी वोल्टेल लगा लिया चे आभिए बच्छे जे तो प्लाज्मा मा पन सिखी चुके लाशो कि एस्टी वोल्टेल लगाड़ावाच पड़े तो चाल अहीं आगर चो आप बीजू छे अहीं आगर ए लाशारी के आ अहीं आगर चो आप आप आहीं आधक जोग झोच्यू ौचु चूहाँ चार्सो पच्चास चे वरवाख एनी अन्दर आव भत्तर पच्चास करवाओ अथात्य नेवू करवा तो चार्सो पच्चास वत्त्ता नेवू एनो सर्वाळो था यला वोल्टेज गनाए आछे ब सब्सक्राइण समय कुल गया है होुके में थिप्सक्राइण सब्सक्राइण कि एक होगी हिंतुचा नहीं सुः सेकंड काउंट देग नोड़ी est तो आ हंडुच छे मंुला अंग संग्राइक पंढाम आंधा मशेया नहीं आप सिज्डाइक खाएक बता है अपने आंधार आतार्स फिर बनाक शें ॉनो आप से सानी सिझी रिया Łुच Fitz तो आ बस थो जे आपने परला सिस्टेम भशे पच्छास उपर अने टेस्स अता तो टाइम उपर अथा आपने इस्टी हवागा उपर आपने राखी से सक्या चीए या फंक्सन ले बरबर अने आ अपने केटली सेकंड माते नो जो नाखी 100 से काउंट माते अ किसुष फो ओंट आमारे ट्रकम टो किसमें के तोल टूंध अश्च पर सेकन माते जह काउंट पर किने काउंट चाहिए ंव टो पर काउंट अगर पेला वेला वोल्टेज में मुल्य आपड़ काई नहीं राखे अगर केटों रख्षो 300 शुदी राखे अगर के 100 बसो उपर काई काउंट मलता नती अगर आपड़े जुई है तो आवे स्टार्ट करो चू जो स्टार्ट करो चू कि अगर केटला ओपर चे 300 बसो पर आपकाउंट मले आपने अगर साओ दीर हो तरी सेकंड माटे आरे सेकंट तमें वीचारों आपकाउंट चे एक आपने 100 सेकंड माटे 100 सेकंड थासे एटला आपकाउंट फूरा थासे पलर यह इनु काम करें चे बरबर मिलवया तम या सरकेट ने वोदी जो बरबर आयां होना सु करूँ तु पहला रिशेट केरा पचे मैं सु करूँ स्टार्ड केरा स्टार्ड केरे लिए निमेंडे काउंट करूनों सरू कर देदू यह निमेंडे स्टोप थासे it will be stopped itself सा माटें तो कि इंट्रनल सरकेट चे एक गोठवेली चे एकला माटें क्या रे काउंट स्टोप थासे when it will be stopped it will be stopped after 100 seconds तो आपने सु कर वानूँचे here you can see this chart how we will perform this practical you can see EHT voltage now count per 100 seconds तो पेली यह बखत आपड़े करिये तेरे आतला count फरी बार reset करी अने फरी पाचो start दबाविये अने 100 seconds उप्राबड मुके दिये तेरे आतला count मल से फरी पाचे reset करी ने फरी पाचे count निश्वीत दबाविये 100 seconds पाचे आतला count पाचे निश्वी अपसो अपड़े average आपी देश्वी अने count per second एतला आने 100 बड़े भगा करे तो count per second count per second versus EHT voltage अपड़े graph दोर्वाना चीए now you see here 100 seconds पूरी थे गए छे after 100 seconds ना आजी चालो उच्छे count चालो उच्छे count चालो उच्छे एकला माटे जो ये let us see 100 seconds अजी पूरी नगते एक मिनित अनन उप्राण 40 seconds so here comes this step of observation okay 360 voltage लाइज voltage तो तम्हें गम्मे लखी सक्सों पन ओछा voltage इसारू करवानू अने maximum 500 ते 700 voltage सुधी जावाम वदार हायल voltage उपर सुथ है कबर से अब रेकडाउं डिजन था तो आपड़े ट्यूबन नुक्सान पामें यहले 700 voltage करता वदार voltage आया मुक्वाना ना थि beyond 700 voltage okay tube will be entered in a breakdown region okay so it will be damaged so we should not increase the voltage greater than 700 to 800 यह ना थि बदार है आपड़े वोल्टेज बदार हाना थि clear तो आपको क्या करना है first of all let me say okay this one is a GM tube यह GM radioactive source है radioactive source में से alpha beta particle enter होते हैं enter होते हैं तो क्या होता है यहां से counter में enter होते है counter में से क्या मिलता है हमको count मिलता है we are measuring count per 100 seconds यह 100 है count per 100 seconds okay यह क्या है EHT voltage EHT voltage हम vary करते जाएंगे vary करते जाएंगे तो we will get corresponding count okay तो आप अंदर देख सकते हो पहले 300 पर 100 seconds के बाद हमको कितने count मिले चोरी 100 seconds के बाद 300 पर हमें 118 count मिले तो यहां suppose यहां आप कितना लिखो यहां आप लिख सकते हो 300 300 इधर कितने मिला 118 तो आप इधर 118 लिखना है दूसरी बार इसको reset करो और फिर से start करो आप फिर वापस क्या वागा इधर से क्या करना है आपके हमको reset करना है नया reading लेने के लिए और वापस क्या start करना है वापस क्या start करना है whenever you will start again it will be count for 100 seconds okay 100 seconds आएगा तो अपना थंब हो जाएगा stop हो जाएगा तो बाद में यह दूसरा वाला दूसरा प्रयास का reading यह अगें यू reset और तूसरा प्रयास का reading इधर लिखेंगे आप लोग बाद में इसका average निकाल कर रिया चाबस 300 वाल्टेज पर इतना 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 count मिला और यहां हम उसको लिख लेंगे यह क्या है यह average है यह average let me write this one is average this one is average इसका average मिलेगा यह average है one two three three times हमने practical किया है suppose यह voltage पर okay three times practical किया तो उसकी average आप यहां निकाल सकते हो okay और count per second तो इसी तरह से suppose यहां voltage vary करेंगे suppose 400 पर करेंगे suppose यहां से okay तो इधर में क्या लिखू अभी इधर suppose पहला मैंने 300 पर लिया दूसरा reading है ने दूसरा reading मैंने फोर पहला 300 पर लिया अभी मैंने क्या लिया four five zero पर तो four five zero पर 100 second के बाद जितने count आई यहां लिखना है यह तो जो भी लिखा आप अपनी और से लिख सकते हो कोई बात नहीं यहां three hundred है तो यह count मिला था फिर four five zero मेंने अभी रखा तो जो भी count मिलेगा 100 second के बाद वह count तो चालू हुए तो दूसरी बार hundred second के लिए होगा तृसरी बार साथ करेंगे और hundred second के लिए मिलेगा और तीनों का four fifty voltage के लिए यह हमें यह average value मिनेगे यह तीनों की बाद में count पर यह hundred second है यह count per second क्या होगा 29.44 है यह चार है तो दो डिजित इसमें से cut हो जाएगे इस तरह से देखते चलो यह देखो यह count बहुत में नहीं देखो आप लो four fifty पर है ने क्योंकि यह च्टी बढ़ा यह ने इसली देखो आप स्टोब हो गया तो 4500 पर आपको कितना लिखना है 4500 10,000 546 तो यह सपोज आप 4500 लिखेंगे दूसरी बार क्या करेंगे यहां से उसको रिसेट करेंगे दूसरा रिसेट करके वापस स्टार्ट करो वापस स्टार्ट करोगे तो यहां 10456 आपने लिखा तो यहां 10450 भी मिल सकते हैं यहां 10332 भी मिल सकते हैं तो तीनों की एवरेद लेना पर इधर लिखना चाहिए तो इस तरह से हर रेक वोल्टेज पर हर रेक EHT वोल्टेज आप इंक्रीज करते जाओ इंक्रीज करते जाओ यहां तक लो 800 तक ओके सपोज यह रिसेट कर दूँ ओके फिर बापस यह 500 लगाया और यह बाद में स्टार्ट किया फिर 900 लगाया बाद में स्टार्ट किया तो इस तरह से यह रेंज क्या कर दो आप पूरी कर दो कभी क्या होता है हमको और भी फाइन लेनिंग रेंग होते हैं तो यह सपोज यह सपोज यह सपोज शाडी चार्षो तो यह आप शा और प्लोस 60 देखो तो क्या होता है 510 तो यह 510 वल्टेज़ पर यह काउंट आपको में सकता है तो इस तरह से आप fine running और भी fine running ले सकते हूँ यह reset है यह set तो बीच में कोई वाला रेणिग आपको अच्छा लगता है कि यह मेरे को लेना है तो यह fine tuning इसके साथ इसके साथ plus होगा इसके साथ यह plus होगा जितना भी रुखो तो वो भी आप बीच में इसे इसा रेणिग ले सकते हैं क्लिय है यह दोनों के भीष yay दोनों के भीष लेना है यह दोनों न के भीष तो यह फाइन टुनिग लेना है तो भी यह फाइन तुनिग यह प्लस अप आप कर सकते है इत्pler्ट तो इसी तरह से देखो में पाहला प्रयो valeur किया थादakter इसमें स्टोन संप की जगह मैंने कोबाट लिया था कोई भी आप लोग यूज कर सकते हो इसमें आप देख लो पहले पहले यह कितना रखा था 360 360 कैसे रख सकते हैं इसको 300 रखो यह वाला 300 नीचे 300 और यहां 60 है यह 60 तो 360 हो गया यह वाला है इधर से ओके और रिसेट करके और 100 सेकंड के लिए मैंने लिया तो 360 पर यह आया बाद में फर मैंने रिसेट किया यह बाद में रिसेट किया अगें स्टार्ट किया अगें 100 सेकंड के लिए थंब किया मैंने स्टोप किया तो मेरे को दूसरा वाला रिडिंग मिला फिर से रिसेट किया तीसरा वाला तीनो का मैंने अवरेद निकाली तो यह मिला मेरे को डिवरेड़ बाइट हंड्रेड किया तो काउंट पार कि सेकंड मिला बात में 375 लिखा यह 75 लगाया मैंने यह 75 यहांने 60 था तो 75 तो 375 और यह 3 तो इधर था चा रोपे डिवरेड़ को मैंने यह तुरि जी सवंटिपाइफ पर चाहिए टूस्टी टूस्तार दूसरी तरह प्रेडिज्ट किया और अगें पिसरी तरह इस तरह से मेंने कब तक लिया 465 वोल्केज रखा यह वाला वोल्केज 465 तक रखा और इस तरह से रिणिंग लिए सभी रिणिंग मैंने लिए इस तरह से आप जानते हो बाद में क्या किया बाद में मैंने graph draw किया आप graph देख सकते हो यह वाला graph तो पहले count बढ़ता है, बढ़ता है बाद में almost constant रहता है बाद में और भी बढ़ने लगता है आप reading भी देख लो पहले count बढ़ा बढ़ा यह almost constant रहा देखो यह 30, 30 almost constant रहा यह वाला 頭 बाद में बढ़ा that means यह जो region है कि जिसमें count है जिस voltage range में count almost constant रहते हैं उस region को हम play to region बोलते हैं और यह region में हमारी जो GM tube है वो इस voltage range में हम use करेंगे तो हमारी GM tube नुकसान नहीं होगा और it will be easy to use और safe to use in this range ओके तो इसमें हमें safe मिलेगा यहां तो देखो यह जो play to region वाले थोड़े से करो हैं दो point select करो आप लोग दो point आप लोग select करोगे उसमें से यहां आओ और तो आपको count मिलेगा n1, n2 यहां आओ तो voltage मिलेगा तो n2, n1 यह play to region वाला voltage और play to region वाला count तो उसकी मैंने यह दी है grab draw करोगे तो इस तरह साब को क्या मिलेगी? slope of the play to मिलेगा average count आपको n1 प्लस n2 divided by 2 यह average count मिलेगा play to voltage तो कि V1 प्लस V2 divided by 2, average voltage तो बाद में आप लोग जितने भी प्रयोग करोगे तो play to characteristic curve की मदद से आपने जो voltage निकाले वो जो voltage है भविश्य में आपको surface use के लिए कि जब भी आप GMT use करेंगे दो radioactive particle तक्तव है उसकी intensity comparison के लिए daytime जानने के लिए तो यह जो voltage है इतने voltage पर रखेंगे और बाद में उसका practical करेंगे तो यह जो voltage है उसका क्या होगा play to voltage कहां जा रहागा play to voltage is the safest of voltage measuring from graph of the play to for which we can use our tube more safely और relative play to stop है यह slow के इस तरह से हम निकाल सकते हैं तो इस वन इस ए करेकरिकरिश्टिक को GMT I mean N versus PhD voltage यह कवर को करेकरिकरिश्टिक कवर बोलेंगे तो थैंक यू वेरी मिच्छ झाल सकते हैं जाल सकते हैं जाल के जाल